नमस्कार, आप देख रहे हैं इंडिया खबर लाइव, आपके साथ में अनुव्रत शर्मा। खबर आ रही है गुजरात के नर्मदा जिले के केवड़िया से। यहाँ प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी आज सरदार सरोवर बांध के नर्मदा स्थल पर पूजा करने आए थे। इस दौरान प्रधानमंत्री मोदी के साथ गुजरात के राज्यपाल आचार्य देवव्रत, गुजरात के मुख्यमंत्री विजय रूपाणी और उप मुख्यमंत्री नितिन भाई पटेल भी मौजूद थे। इस दौरान पीएम मोदी ने स्टैच्यू ऑफ यूनिटी के विभिन्न परियोजनाओं का मुआयना भी किया। साथ ही साथ आज पीएम मोदी ने अपना उनहत्तरवां जन्मदिन गरुड़ेश्वर दत्त मंदिर में पूजा अर्चना कर मनाया। प्रधानमंत्री के आगमन को लेकर केवड़िया में भारी पुलिस बल भी तैनात था। भरूच के अलावा अन्य शहरों के पुलिसकर्मियों को भी बंदोबस्त के लिए केवड़िया कॉलोनी में बुलाया गया था। जिस समय पुलिस पीएम मोदी की सुरक्षा में लगी हुई थी, उस दौरान केवड़िया कॉलोनी सर्किट हाउस में पीएसआई एनसी फिडबिया ने अपने माथे पर पिस्तौल से गोली मारकर आत्महत्या कर ली। दरअसल मृतक पीएसआई और नवसारी के पीएसआई एमबी कोंकणी साथ में कार्य कर रहे थे। इस दौरान फिडविया ने पीएसआई कोकड़ी से उनकी पिस्तौल तस्वीर लेने के लिए मांगी। कोकड़ी ने तस्वीर लेने के लिए अपनी पिस्तौल पीएसआई फिडविया को दे दी और फिडविया ने खुद को माथे पर गोली मार दी और आत्महत्या कर ली। इंडिया खबर लाइव के लिए केवड़िया से गौतम व्यास की रिपोर्ट।
पटेल देखा था बार है और वो भी आप मां के उन आंखों के सामने हो रहा है। हमने पहली बार सरदार सरोवर बांध को पूरा भरा हुआ देखा है। एक समय था जब 122 मीटर के लक्ष्य तक पहुंचना ही बहुत बड़ी सिद्धि माना जाता था, लेकिन आज पांच वर्ष के भीतर भीतर एक सौ अड़तीस, 138 मीटर तक सरदार सरोवर का भर जाना अद्भुत है और विस्मरणीय है। साथियों, आज की स्थिति तक हमें पहुंचाने के लिए लाखों लोगों का योगदान रहा है।
वडाप्रधान नरेंद्र मोदी ने आज अपना जन्मदिन सरदार सरोवर बांध पे मनाया। उन्होंने नर्मदा मैया की पूजन विधि की, उसके बाद स्टैच्यू ऑफ यूनिटी के अलग-अलग प्रोजेक्ट की मुलाकात ली, बाद में गरुड़ेश्वर दत्त मंदिर की मुलाकात लेकर वहां पर पूजा अर्चना की।
और यहाँ पर स्टैच्यू ऑफ यूनिटी के पास सरदार सरोवर बांध पे उसने अपनी सभा को संबोधा। हालांकि वडाप्रधान के कार्यक्रम को लेकर केवड़िया कॉलोनी में चुस्त पुलिस बंदोबस्त रखा गया था। एक दुखद घटना भी यहाँ पर बनी है। केवड़िया सर्किट हाउस पे चुस्त पुलिस बंदोबस्त रखा गया था, जहाँ पर नवसारी के एलआईबी विभाग के एक पीएसआई ने गोली मारकर खुदकुशी कर ली है। हालांकि यह पीएसआई की मौत का सही कारण अभी तक बाहर नहीं आया है। इंडिया खबर लाइव से मैं गौतम व्यास, गुजरात, नर्मदा।